मसीह में मेरे प्यारे भाई बहनों नमस्कार। मैं Asha Rajiv फ्रॉम दुबई से बात कर रही हूँ और मैं आप लोगों को बहुत अर्जेंट ये मैसेज देना चाहती हूँ कि प्रभु यीशु मसीह रियली बहुत जल्द आने वाले हैं और उससे पहले आने से पहले Rapture होगा और वो Rapture प्रभु ने मुझे ड्रीम्स के द्वारा दिखाया है। और अभी तक जो भी हुआ, जो भी खुदा ने मुझे दिखाया वो सब पूरा हुआ। मेरा पर्सनल लाइफ से रिलेटेड भी आज तक सारे मेरे ड्रीम्स मोस्ट प्रॉब्ली सफल हुए हैं और क्लियर मतलब मुझे सब कुछ दिखाई देता है। ये प्रभु का बहुत बड़ा, मैं बहुत धन्यवादी हूँ उस प्रभु की जिसने मुझे इस लायक समझा है। तो मैं आप लोगों को ये मैसेज बताना चाहती हूँ, ये बताना चाहती हूँ कि मैं उससे पहले मैं थोड़ा सा ये बताना चाहती हूँ कि एक दिन पहले मुझे ड्रीम आया कि मैं एक बहुत बड़े पत्थर वाले पहाड़ पर ऐसे चढ़ रही हूँ। मेरी सिस्टर मेरे साथ है छोटी वाली, और हम अपनी मदर को लेके ऐसे उस पहाड़ पर चढ़ रहे हैं। कुछ लोग और भी साथ में हैं जो ऐसे ऊपर जा रहे हैं। जब हम टॉप पे पहुंच जाते हैं, वहाँ ऊपर जाके समतल है वो, और वहाँ जाके हम बैठ गए हैं। वो पूरा पत्थर का पहाड़ है ग्रे कलर में, और उस पर हम सब बैठे हैं। और भी लोग हैं जिनको मैं नहीं जानती, और मैं कह रही बाकी दुनिया कहाँ गई, तो कह रहे कि बाकी की दुनिया कहीं और चली गई है, सिर्फ यही लोग हैं। तो क्या हम सब वेट कर रहे हैं कि प्रभु यीशु मसीह हमें सिय्योन नगर लेके जाएंगे। तो मेरी सिस्टर थोड़ी देर में मुझसे बड़ी वाली सिस्टर आती है और मैं उसको बोलती हूँ कि शोभा, तुमने अपने बच्चों को नहीं समझाया, नहीं सिखाया किसी और नगर के लिए अपने आप को कैसे तैयार करना। तो मैंने ऐसे ऐसे करके अपनी सिस्टर को बोला और एकदम से मेरी आंख खुली। तो मैंने सोचा कि आज प्रभु ने मुझे ये रियली बहुत टाइम के बाद दिखाना शुरू हुआ, क्योंकि बीच में मैं अपने संसारिक बातों में फंस गई थी और अपने घर की परेशानी में फंसी हुई थी। लेकिन फिर भी खुदा ने का वादा है ना कि जिसको उसने माँ के गर्भ से चुना उसे वो छोड़ता नहीं है। हम लोग ज़रूर खुदा को छोड़ते हैं, लेकिन खुदा हमें कभी नहीं छोड़ता। तो इस तरह से प्रभु ने मुझे अब फिर से ये सब कुछ दिखाना शुरू किया। अब फिर से वही सेम स्वर्गीय आकाशीय ऐसे दर्शन खुदा मुझे दे रहा है। और अभी सात तारीख को जो मुझे ड्रीम आया वो सुबह इसका सुबह साढ़े पाँच बजे का है। उसमें मैंने देखा कि ऐसे मेरे घर के आगे बहुत लोग खड़े हैं, मेरे जान पहचान के भी हैं, कुछ अननोन भी हैं। तो वो वहाँ पर खड़े हैं और सबको मैं कह रही हूँ कि रिपेंट करो, रिपेंट करो, पश्चाताप करो, प्रभु यीशु मसीह आज सबको लेने आ रहे हैं, अभी इस दुनिया सब ख़त्म हो जाएंगी, रिपेंट करो। ऐसे ऐसे करके मैं कह रही प्रार्थना करो खुदा से, इससे पहले कि तुम लोग उठाए जाओ, प्रार्थना करो। मैं ऐसे ऐसे करके सबको बोल रही हूँ।
और सभी लोग ग्रुप बना बना के एक दूसरे के शोल्डर्स पे हाथ रखकर और ऐसे खुदा से पश्चाताप करवा कर रहे हैं, पश्च माफ़ी मांग रहे हैं अपने गुनाहों से। तो मैं ऐसे देख रही हूँ, तो इतने में ऐसे हम लोग ऐसे खड़े हैं और आकाश की तरफ देख रहे हैं। तो मैंने देखा कि एकदम से आकाश मल्टी कलर में हुआ और बड़ी तेज़ आंधी तूफान आया, बारिश आई और ऐसे मैंने बोला कि ये जो सामान हमारा बाहर इसे अंदर रख दो, इस, इससे पहले कि हम लोग स्वर्ग में जाए, ऐसे करके। और एक बेड उठा के मैंने अंदर रखा और फिर मैंने कहा नहीं छोड़ो, हमने कौन सा इस पृथ्वी पे रहना है। और ऐसे करके मैंने देखा और उसके बाद मैंने देखा कि आकाश पर ऐसे एकदम से मल्टी कलर में आकाश हुआ और बहुत बड़ा सन, बहुत बड़ा सन देखा मैंने, पर वो बीच में से ब्लैक और साइडों में से रोशनी आ रही थी उसमें और एकदम से ग्रे ग्रे कलर के पूरे क्लाउड्स थे वहाँ पर आसपास में। और धीरे धीरे मैंने उस सन के बैग से ऐसे गोल्डन कलर में रोशनी निकलते देखी। तो सब बोले आ गया प्रभु यीशु मसीह, आ गया प्रभु यीशु मसीह, ऐसे बोला। और एकदम से हमें एकदम झटका लगा और हम विद इन सेकंड हम लोग एकदम से मध्य आकाश में चले गए। और वहाँ पर जाके मैंने देखा बहुत बिल्डिंग्स बनी हुई हैं और कॉलोनी टाइप में बना हुआ है, सड़कें हैं और ऐसे पूरा रोशनी रोशनी देखी वहाँ पर। और फिर वहाँ पर मैंने एक बहुत बड़ा हॉल कमरा देखा, उसमें सब लोग जितने उठाए गए उस Rapture के दौरान उस कमरे के अंदर हैं और वहाँ पर एक आदमी डील कर लीड कर रहा है सबको और वो सबको मसीह के गीत गवा रहा है। प्रभु यीशु की हम लोग वहाँ हम तो सताइश कर रहे हैं, वहाँ पर गीत गा रहे हैं। मैं भी और मेरी सिस्टर भी मेरे साथ है और मैं अपनी सिस्टर को एकदम से देखती हूँ, मैं, मैं पूछती हूँ नीचे तुमने अरमन को नहीं साथ लिया? तो कहती कि नहीं पता नहीं कहाँ चली गई, वो थी तो मेरे साथ ही। मैंने बोला कि हाय वो कैसे रहेगी, वो तो बहुत छोटी है, अकेली नीचे कैसे रहेगी। तो ऐसे करके मैं बोल रही हूँ उसको। इतने में मैं देखती हूँ कि वो अरमन फ़ोन कर रही है अपनी मदर को। मैं नीचे देखती हूँ तो वो अपनी मदर को फ़ोन कर रही है और कह रही मामा आप कहाँ चले गए हो, मैं अकेली रह गई, ऐसे करके। तो देखती हूँ वो है उसी कॉलोनी के अंदर मध्य आकाश में। थोड़ी देर में मैं उसको देखती हूँ, मैं ऐसे उसको सोच के रोने को होती हूँ, सिसकी सी आ रही होती है मुझे, रियल में भी आ रही थी। तो जब मैंने उसे देखा कि अरमन तो ऐसे यहाँ घूम रही, फिर मुझे तसल्ली हुई कि नहीं वो ऊपर ही है। और ऐसे करके हम लोग सारे जितने लोग वहाँ उस कमरे में थे सब खुदा को हम दोस्ताइश कर रहे थे, उसकी प्रेज़ कर रहे थे खुदा की हम लोग ना वहाँ पर। तो मैंने ऐसे करके देखा और उसके बाद एकदम मेरी कुलीग आई और उसने मुझे उठाया कि उठ जा, टाइम हो गया, ऐसे करके। तो ऐसे खुदा ने मुझे दिखाया और मुझे कंफर्म्ड है हंड्रेड टेन परसेंट कि प्रभु यीशु मसीह बहुत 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 जल्द आने वाले हैं, क्योंकि उनका वायदा है कि उन्होंने जो बाइबल में लिखा है आकाश और पृथ्वी टल जाएंगी लेकिन मेरी बातें नहीं टलेंगी। और ये कंफर्म है हंड्रेड टेन परसेंट श्योर कि प्रभु यीशु मसीह इससे पहले कि दुनिया का न्याय करने के लिए आए, उससे पहले Rapture के लिए हम लोग अपने आप को तैयार कर लें और एक दुल्हन की तरह हम अपने दूल्हे का इंतज़ार करें और हर समय जागते और प्रार्थना करते रहें। मैं प्रभु का धन्यवाद देती हूँ कि बीच में मैं थोड़ा खुदा से दूर हो गई थी, मेरे थोड़ी पर्सनल डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स थी, लेकिन प्रभु का धन्यवाद हो कि अब प्रभु ने मुझे वो सारे प्रॉब्लम्स तो मैं भूल ही गई हूँ, ना मेरे मन में रहता है ना माइंड में रहता है, और प्रभु ने ऐसी शांति और आनंद मुझ में भर दिया है। तो प्रभु का धन्यवाद हो। हम जब तक पृथ्वी पे रहेंगे कष्ट तो आते ही रहेंगे, दुख तो आते रहेंगे, लेकिन उनको सहने के और उनसे निकालने के लिए भी प्रभु यीशु हमारे साथ खड़ा रहता है। बस मेरी आप सबसे एक ही विनती है कि अपना मैक्सिमम टाइम खुदा को दो, उससे प्रार्थना करो, अपने गुनाहों से पश्चाताप करो। प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है और आज यहाँ बारह तारीख है, शायद बारह तेरह तारीख है, और आज सुबह भी अगेन मुझे फरिश्ते दिखे, एकदम से तुर्रियाँ बज रही थी और मैं बड़ी जोर जोर से hallelujah hallelujah praise the Lord ऐसे आवाज़ें मतलब प्रेज कर रही थी खुदा की, और ऐसे मैंने फरिश्तों को उड़ते हुए देखा और तुर्रियाँ बजाते हुए देखा। तो आज सेकंड डे ऑल्सो मीन्स खुदा ने मुझे फिर से यही Rapture दिखाया है। अब एक्चुअली दिखाते तो प्रभु यीशु मसीह बहुत टाइम से है मेरे, मैंने पहले भी अपने यूट्यूब पे अपनी वीडियोस डाली थी तो आ, कुछ लोगों ने देखी है, लेकिन उसके बाद मैं थोड़ा जॉब की रिगार्डिंग बाहर आ गई तो मैं दो साल से नहीं बना पाई। लेकिन प्रभु ने फिर से मुझे हिम्मत और ताकत दी है कि मैं दोबारा से फिर से उसके कॉन्टेक्ट में और उससे बातचीत करूँ और जो मुझे दिखाए वो मैं लोगों तक पहुँचाऊँ, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने मुझे कहा है कि तू जा और लोगों को बता कि मैं बहुत जल्द आने वाला हूँ। मैंने जो पीछे जो ट्यूब अपने वीडियो बनाई थी उनमें मैंने बताया था। अभी तो बहुत ऐसे ड्रीम जो मैं नहीं बता पाई हूँ क्योंकि मेरे पास शॉर्टेज ऑफ टाइम की वजह से मैं नहीं बता पा रही। अभी भी मैं लंच के लिए आई हूँ अपने कमरे में, तो वहाँ पर मैंने कहा नहीं मैं मौका नहीं खोऊंगी, मैं ये खुदा का वचन लोगों तक पहुँचाना है, कैसे भी करके पहुँचाना है। और देखो एक बात और है कि जब खुदा हमें ऐसा दिखाता है तो वो अपने वचन के द्वारा भी वही बात करता है। और फिर उसके बाद मेरी आत्मा में हो रहा था कि नहीं मुझे बताना है। फिर मैंने पास्टर रमन हंस को आज फ़ोन किया और उनसे बताया कि ऐसे करके, उन्होंने बोला हाँ ये बिल्कुल कंफर्म है कि अंत के दिनों में प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों को जो उसके डर और भय में रहते हैं उनको वो दिखाएगा कि आने वाला टाइम कैसा होगा। इसलिए मेरी आप सबसे विनती है कि अपने गुनाहों से पश्चाताप करो, प्रभु यीशु मसीह जल्द आने वाले हैं। इस पृथ्वी का कुछ भी एक तिनका भी नहीं बचेगा, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा।
और उसके बाद जो लोग खुदा को नहीं मानते, जो उस पर बिलीव नहीं करते, जो उसके वचन के मुताबिक अपने जीवन को नहीं चलाते, उनका सात साल में जो इसका मसीह विरोधी का जो काम होगा वो बड़ा ख़तरनाक होगा। उसमें वो बहुत साढ़े तीन साल तक तो कुछ ज़्यादा ही यातनाएं देगा। तो मेरी आप लोगों से विनती है कि हमें वो वो मौत चाहिए जिसमें हमें अनंत काल का जीवन मिले, ठीक है ना। तो हम प्रभु यीशु के लिए मरने को तैयार हैं, उसके लिए हम उसी में जीना उसी में मरना है। ये मैंने अपना सोच लिया है कि नहीं, इसके बाद मैं मैं नहीं चाहती कि मैं नरक में जाऊं, मुझे स्वर्ग चाहिए, मुझे खुदा के साथ रहना, मुझे अनंत काल का जीवन चाहिए। और मैं अपने बच्चों के लिए भी यही समझाती हूँ कि तुम लोग भी खुदा में बस बढ़ते चले जाओ, उसको टाइम दो, ये दुनियावी काम कभी ख़त्म नहीं होंगे। तो मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, जो भी इस वीडियो को देखे वो प्लीज़ शेयर भी करे, क्योंकि मैं ये इसलिए नहीं कर रही हूँ कि मुझे पैसे मिले, मैं कहीं भी इससे कोई वो नहीं लेती, लेकिन बस मैं कहती हूँ प्रभु का वचन लोगों तक पहुँचना चाहिए। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर किसी को बताए। इसमें एक परसेंट भी झूठ नहीं है, जो खुदा ने मुझे दिखाया मैं वो बता रही हूँ। जैसे ही Rapture हुआ उससे पहले तुर्रियाँ बजी और एकदम से विद इन सेकंड हम सब स्वर्ग मध्य आकाश में थे। तो मैं आप लोगों को यही बताना चाहती हूँ कि Rapture के टाइम प्रभु यीशु मसीह नहीं आएंगे, वो मध्य आकाश में रहेंगे, लेकिन हमें अपने आप को तैयार करना है कि हम पहले Rapture में ही उठ जाएं, क्योंकि जो सेकंड टाइम में आएंगे उसमें बहुत यातना आएंगी और प्रभु का वादा है वो अपने धर्मी लोगों को यातनाएं सहने से पहले ही ऊपर उठा लेगा। तो प्रभु का धन्यवाद हो कि उसने मुझे, मुझ जैसी दुष्ट प्राणी को, मुझ जैसी पापी को इस बात के लिए चुना, अपने दर्शन दिखाए कि मैं लोगों को बताऊं। मुझे बोलना नहीं आता, मुझे समझ नहीं आता। मैं कई बार, बहुत बार कोशिश की कि मैं वीडियो बना के मैं भेजूं, लेकिन मैं यही सोचती हूँ कि मैं कैसे बोलूँगी, मुझे तो बोलना नहीं आता। लेकिन जो भी अभी इस वक्त खुदा मुझे प्रेरणा दे रहा है, मैं बात कर रही हूँ। तो मेरी आप सबसे विनती है कि आप प्लीज़ प्लीज़ खुदा के लिए अपने जीवनों को बर्बाद ना करो, शैतान के लिए बिल्कुल भी ना करो, क्योंकि शैतान का अंत नज़दीक है और वो जानता है कि मेरा अंत नज़दीक है, इसलिए वो उसके लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा नरक के लिए तैयार करेगा। आज उसके बाइबल की एक एक प्रोफेसी पूरी हो चुकी है, एक एक बात पूरी हो रही है। तो आज भी अगर हम अपनी आंखें ना खोलें तो फिर समझो कि हमारा नाम कंफर्म है नरक के लिए। लेकिन आज आज भी अनुग्रह का टाइम है। आज।